नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेश शुक्ला, मेरे चैनल Dr Jyotish में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोग ने कुंडली से संबंधित कुछ कीवर्ड पढ़े और उनको सीखना भी ज़रूरी था। अगर आपको कुंडली सीखनी है कि कुंडली का कैसे पढ़ी जाए, उसको कैसे एनालाइज किया जाए, तो उन शब्दों को आना भी ज़रूरी है। इसमें जो मैं अभी आपको सिखाऊंगा बुधादित्य योग, इसमें भी कुछ शब्द आएंगे आपको, इनको भी लिख लीजिएगा। तो कॉपी और पेन लेके तैयार हो जाइए। अब हम लोग सीखते हैं बुधादित्य योग। इसमें कुछ शब्द आते जाएंगे तो उनको आप ध्यान से पढ़िएगा, देखिएगा और सुनिएगा। मैं पूरा बताऊंगा, घबराइएगा नहीं, क्योंकि इसमें कुछ शब्द आने वाले हैं जो थोड़ा से आपको विचलित कर सकते हैं कि ये शब्द कहाँ से है, ये क्या है। आप हमेशा इन शब्दों को देखिएगा, फिर अपने घर में अपनी कुंडली को एनालाइज करिएगा, तो आपको उसमें वो दिखाई देंगे। जो शब्द मैं बोल रहा हूँ वही चीज़ दिखाई देगा आपको। तो तैयार हो जाइए, पेन और कॉपी लेके पढ़ते हैं बुधादित्य योग। जितने भी योग है मैं सिखाऊंगा, आप मेरे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करिए। जो जो आपके नया वीडियो बनता जाएगा वो आपके मोबाइल पे आता जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, अच्छा लगता है तो उसको चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपना आशीर्वाद हमेशा मुझ पे बनाए रखिए। बुधादित्य योग, बुधादित्य योग है क्या? सब दो शब्द नॉर्मल हैं। सूर्य और बुध की युति हो जाए, ये नया शब्द आ गया युति, मतलब एक साथ हो जाए, एक भाव में हो जाए, एक घर में हो जाए, तो उसको कहा जाएगा बुधादित्य योग। सभी की कुंडली में भारत के निन्यानवे परसेंट लोगों में बुधादित्य योग बनता है, लेकिन फलित नहीं होता है। उसके कारण क्या है? पहले तो हम उन कारणों को देखते हैं, फिर उसको आगे एनालाइज करते हैं। तो सबसे पहले अगर किसी में बुधादित्य योग बन रहा है तो क्या चीज होगा, तो उसके गुण क्या हैं, पहले तो वो देख लेते हैं।
योग के गुण। अगर बुधादित्य योग किसी में पूर्ण रूप से बन रहा है तो वो जातक, जातक कहा जाता है, किताबों में जातक शब्द यूज हुआ, मतलब जिसकी कुंडली हम लोग देख रहे हैं। ओजस्वी वक्ता, तर्कशास्त्री, प्रखर बुद्धि, कुशल लेखक, ये चार गुण उसमें जरूर होंगे। फिर से सुनिए, ओजस्वी वक्ता, मैं लिखते जा रहा हूं, आप लोग चाहे तो लिख लीजिएगा इसको, मैं लिखता जा रहा हूं। चार गुण जरूर होंगे। ओजस्वी वक्ता, तर्कशास्त्री, प्रखर बुद्धि, चौथा कुशल लेखक। परंतु भारत में 99% लोगों, लोगों की कुंडली में बुध और सूर्य एक साथ होते हैं, तो ये चारों गुण क्यों नहीं पाए जाते? कुछ तो कमी रहती होगी। तो पूर्ण योग कब बनता है, पहले हम वो देखते हैं। पहले आप लिख लीजिए कॉपी में, इस योग के गुण में ये चारों चीजें जिसमें अगर पूर्ण रूप से बुधादित्य योग बन रहा है, ये चार चीजें जरूर होंगी। उसके बाद हम देखते हैं कि ये पूर्ण योग बनता कब है। इसमें कुछ शब्द आएंगे, वो मैं आपको सिखाता जाऊंगा बीच में। ये आपने नोट कर लिया, पॉज करके नोट कर लीजिए। चलिए मैं इसको मिटाने जा रहा हूँ। नोट कर लिया ना? चलिए मिटा, मिटा रहा हूँ इसको मैं। कर लिया? चलिए तो हम लोग देखते हैं कि बुधादित्य योग पूर्ण कब बनता है। भारतवर्ष में 99% लोगों में बुध और सूर्य एक साथ होते हैं, उसके बाद भी लोगों को पूर्ण फल नहीं मिलता है। जो चार चीजें लिखवाई हैं वो उनमें नहीं पाई जाती हैं। ओजस्वी वक्ता, तर्कशास्त्री, कुशल लेखक, ये चारों नहीं पाई जाती हैं। तो क्या कारण है? क्योंकि योग पूर्ण बनता ही नहीं है। तो पहले हम देखते हैं कि पूर्ण योग के लिए क्या-क्या होना जरूरी है। तो हेडिंग डालिए पूर्ण योग।
ये केवल बुधादित्य योग में ही नहीं होगा, सभी में ये होगा। ये चीजें केवल बुधादित्य योग में नहीं है। कोई भी योग बनता है उसमें कुछ ना कुछ चीजें होती हैं, वो होनी चाहिए, तभी वो योग पूर्ण बनता है। देखते हैं, हेडिंग डाली पूर्ण योग। बुध या सूर्य अस्त ना हो। दूसरा, बुध या सूर्य पीड़ित ना हो। तीसरा, ये ध्यान दीजिएगा, बुध या सूर्य लग्न कुंडली या नवांश में नीच के ना हो। ये चीजें इसमें होनी चाहिए जरूरी। बुध या सूर्य अस्त ना हो, बुध या सूर्य पीड़ित ना हो, बुध या सूर्य लग्न कुंडली या नवांश में नीच के ना हो। सर ये क्या लिखवा दिया आपने? ये कठिन कठिन शब्द, अस्त ना हो, पीड़ित ना हो, नीच का ना हो, तो मैं आपको सिखा रहा हूं ना, इसमें उसमें परेशान ना हो। अस्त का मतलब क्या है, मैं एक एक चीज़ों को बताता जाऊंगा, आपको सुनते जाइए। पहला है अस्त ना हो। सूर्य या बुध 28 डिग्री से एक भाव जो होता है वो 30 डिग्री का होता है। तो सूर्य या बुध के आगे उनकी डिग्री लिखी जाती है। अब तो विज्ञान का ज़माना है, तो लैपटॉप पे या मोबाइल पे आप देख सकते हैं कि अस्त नहीं है। वैसे इसके लिए एक किताब आती है इफेमेरिस।
पहले इसी से लोग देखते थे कि अस्त है कि नहीं है। अब तो नया ज़माना आ गया है, मोबाइल से या लैपटॉप से हम लोग देख सकते हैं कि बुध अस्त है कि नहीं। अस्त का मतलब क्या हो गया? सूर्य के आगे उसकी डिग्री लिखी रहेगी और बुध के आगे उसकी डिग्री लिखी रहेगी। मान लिया सूर्य पाँच डिग्री पर है, सूर्य लिखा है, उसके आगे अपने मोबाइल पे देखिएगा या लैपटॉप पे देखिएगा, उसके आगे उसकी डिग्री लिखी रहेगी, यानी सूर्य पाँच डिग्री पर है। अगर साथ में बुध है तो दोनों एक ही भाव में होने चाहिए। युति हमने कहा है, अलग-अलग भाव में ये योग नहीं बनता है कि मान लिया एक एक भाव में बैठा है, दूसरा दूसरे भाव में बैठा है, तो योग नहीं बनेगा। ये एक ही भाव में होना चाहिए। मान लिया बुध सूर्य पाँच डिग्री पे है और बुध दस डिग्री पे है। अब एक दूसरे से माइनस कर दीजिए दोनों को, एक दस पे है, एक पाँच पे है, आया बीच का डिफरेंस कितना? पाँच। बारह डिग्री तक, बारह मैक्सिमम हो जाता है, बारह पे बुध जो है अस्त से बाहर हो जाता है। तेरह पे तो और अच्छा होता है, चौदह पे और अच्छा होता है, पंद्रह पे और अच्छा होता है। बारह से नीचे नहीं होना चाहिए। दोनों का आगे अपने मोबाइल पे, अपने लैपटॉप पे या एफेमेरिस में देखिए, किताब में जो भी आपके पास उपलब्ध हो। डिग्री यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल दिया, पाँच नहीं कुछ और भी हो सकता है। दोनों के बीच का अंतर बारह से कम नहीं होना चाहिए। बारह से कम हो गया तो बुध अस्त हो गया, कोई फल नहीं मिलेगा बुधादित्य योग का। दोनों एक साथ हैं, एक साथ होना बुधादित्य तो हो गया लेकिन फल नहीं देगा। अस्त का मैंने आपको मतलब समझाया। ये डिग्रियां कुछ भी हो सकती हैं, बस देखना ये है सूर्य और बुध के बीच का अंतर, दोनों के बीच का अंतर आठ है, बुधादित्य योग खत्म पूरी तरह से। दोनों के बीच का डिफरेंस दस है, थोड़ा सा बुधादित्य योग बन गया। बारह है और अच्छा बन गया। तेरह पे, चौदह पे, पंद्रह पे तो पूर्ण रूप से बुधादित्य योग बनेगा। तो पहला जो पॉइंट लिखा था वो हम आप लोग समझ गए होंगे। अब दूसरा देखते हैं, बुध या सूर्य पीड़ित ना हो। पीड़ित के लिए कंडीशन क्या है, बुध के लिए देखते हैं पहले। अगर बुध, पहले समझ गए होंगे आप लोग, अस्त होने वाला थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा, अस्त की कंडीशन यही होती है। दूसरा है, बुध पीड़ित नहीं होना चाहिए। पीड़ित का क्या मतलब है? किसी भी भाव में, मान लिया हम बनाते हैं कुंडली, अब देखिए, और अभी हम मैं पिछले शब्दों का भी यूज़ करने जा रहा हूँ इसी में, जो मैंने पिछली बार आपको पिछले वीडियो में समझाए थे, योग कारक, परम योग कारक, कुछ भी मान लीजिए, लग्न कुछ भी मान लीजिए। कहाँ मानेंगे बुधादित्य योग? कमेंट करिए कुछ, कहाँ लिख दें? तीन नंबर में, चार में, चार में लिख दें। चलिए, सूर्य बुध। अब पीड़ित की कंडीशन क्या है? इस भाव में, चौथे भाव में, चौथा भाव में नहीं है, एक दो तीन चार, यहाँ से गिनते हैं, एक दो तीन चार, चौथे भाव में राहु नहीं होना चाहिए, मंगल, शनि, ये तीनों नहीं होने चाहिए, या इनकी दृष्टियाँ नहीं पड़नी चाहिए। लेकिन कंडीशन है, ये योग कारक और परम योग कारक हैं, तो बुध पीड़ित नहीं होगा। बहुत आंशिक एक परसेंट हो जाएगा, लेकिन बुधादित्य योग पे कोई असर नहीं पड़ेगा। इसलिए मैंने पिछले वीडियो में आपको वो शब्द लिखवाए थे, बुध और सूर्य पीड़ित ना हो, मतलब राहु यहाँ नहीं होना चाहिए, शनि या मंगल नहीं होना चाहिए, और इनकी दृष्टियाँ भी इस भाव पे नहीं पड़नी चाहिए। अगर पड़ रही हैं, योग कारक होके पड़ रही हैं या परम योग कारक होके पड़ रही हैं, तो ये फल और अच्छा होगा। इसलिए मैंने वो शब्द लिखवाए थे आपको। लेकिन मंगल, शनि या कारक हैं और इनकी दृष्टियां या मारक हैं, इनकी दृष्टियां इस पे पड़ गईं तो इस योग का सत्यानाश हो गया, कुछ नहीं बचा इस योग में। दृष्टि मा, ये मान सकते हैं फिफ्टी परसेंट रह गया, फोर्टी परसेंट रह गया।
तो ये पीड़ित नहीं होना चाहिए। जो तीसरा शब्द लिखवाया था मैंने आपको, लग्न में या नवांश में, दोनों में से कोई भी नीच का ना हो। नवांश भी ध्यान रखिएगा, लग्न नहीं, लग, लग्न में तो नीच भंग बनने लगता है। नीच भंग मैं सिखाऊंगा आपको। जो नीच का होता है लग्न में, उसका नीच भंग भी हो जाता है, वो मैं आगे सिखाऊंगा आपको। नवांश में नीच भंग नहीं होता है। अगर कोई नीच का हो गया, इस योग का सत्यानाश, ये योग नहीं रह गया फिर। बुधादित्य योग मत लिखिए आप किसी में, ना किसी को बताइए कि बुधादित्य योग आपके में है। ये योग कहीं भी बन जाए, चारों कंडीशन होनी चाहिए, वो चारों कंडीशन रहेंगी। अगर ये योग कहीं भी बनेगा, कहीं भी बारहों भाव में, रटिएगा नहीं, समझने की कोशिश करिए उसको। अगर बुधादित्य योग इन बारह भावों में कहीं भी बन गया, चार गुण तो उसमें रहेंगे ही, ओजस्वी वक्ता, तर्कशास्त्री, कुशल लेखक, प्रखर बुद्धि, चार तो रहेंगे ही। कहीं भी बन जाए, किसी जगह भी बन जाए, रटिए नहीं। मैं थोड़ा सा भी आपको समझाऊंगा कि अभी थोड़ा सा कहीं कहीं पर उसका फल नहीं मिल पाता है, पीड़ित ना होने पर भी। बारह भावों में ये योग कहीं भी बनेगा, ये चारों गुण उस व्यक्ति में या जातक में पाए जाएंगे। अब अगर वो अच्छी जगह का स्वामी है, अगर वो अच्छी जगह का स्वामी है, मान लिया बुधादित्य योग बन रहा है, सूर्य और बुध जो है योग कारक हो जाए, अच्छी जगह के स्वामी हो जाएंगे, तो फिर तब क्या होगा? तो एक मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि अच्छी जगह का स्वामी हो गया और कहीं भी बन जाए तब क्या होगा। फिर चित्र को बना बना लिया था ना आप लोगों ने, मैं मिटाने यार मिटा दिया है, अगर ना बनाया है तो वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और उसको बना लीजिएगा। मैंने पूछा नहीं आपसे, ये सब आपने नोट कर लिया होगा। इफेमेरिस किताब है, आती है वैसे, आप आपके यूट्यूब और क्या कहते सॉरी आपके मोबाइल पे और लैपटॉप पे सब चीज़ मिल जाता है, अस्त वगैरह है कि नहीं। मान लिया ये योग कहीं अच्छी जगह का स्वामी हो गया, बुध और सूर्य अच्छी जगह के स्वामी हैं। एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, रटिए नहीं इसलिए कह रहा हूँ मैं आपको, बार बार मैं ये सब कह रहा हूँ कि रटिए नहीं, रटिए नहीं, रटिएगा नहीं, कृपया समझने की कोशिश करिए। जो चीज़ ना समझ में आए उसको कमेंट करिए। अब बुधादित्य योग बनेगा। देखिए सूर्य चौथे भाव का स्वामी हो गया, पांचवें का स्वामी हो गया बुध। अब इसको हम कहीं पर बना दें, क्या कह रहे हैं, साथ में बनाए। चलिए सूर्य बुध केंद्र में बन गया। यहां सूर्य केंद्र का और बुध त्रिकोण का स्वामी है। ये कॉम्बिनेशन बड़ा ही मजबूत होता है। केंद्र और त्रिकोण का कॉम्बिनेशन हो जाए अपने आप में तो बहुत अच्छा एक योग बनने लगता है। कंडीशनें वही थी जो अभी मैंने लिखवाई थी बुध और सूर्य के लिए, वो भी होनी चाहिए। ये तो मैं लिखवा रहा हूँ कि अच्छी जगह का, अच्छे भाव का स्वामी हो जाए। ये दोनों भाव अच्छे हैं। अब यहाँ पर इनको सब चीज़ मिलेगा, चारों चीज़ें तो मिलनी मिलनी है वो चीज़, पैसा, मान सम्मान, क्योंकि जो चौथा घर होता है, चौथा भाव होता है, धन संपदा, गाड़ी, जमीन, माँ का सब चीज़ मिलेगा। पांचवा बच्चों का, इंटेलेक्ट का स्वामी, सब चीज़ मिलेगी। ये सब चीज़ें आपको पता होंगी ना कि कौन किसका स्वामी होता है, पहले का क्या है, दूसरे का क्या है, तीसरे का। चौथा जो होता है ज़मीन का, भू का, स्वामी का, गाड़ी का, इन सब का, पैसे का, इन सब का घर होता है। ये ये आपको सब चीज़ देगा, क्योंकि बुध अच्छी जगह का स्वामी इसमें हो गया है। अब सूर्य भी अच्छी जगह का स्वामी है, अच्छे फल देगा। लेकिन बुधादित्य के लिए वो कंडीशनें पूरी होनी चाहिए, अस्त ना हो, पीड़ित ना हो, वो तो होना ही चाहिए। अब ये आपको सब चीज़ देगा। अच्छी जगह स्वामी है, अच्छी जगह पे बैठ गया है, अच्छी जगह मतलब योग कारक हो गया ना, मैंने आपको ये बताया था योग कारक होगा तो अच्छा फल देगा, पूर्ण योग कारक और अच्छा फल देगा। तो बुध केंद्र का स्वामी हो गया, ये त्रिकोण का स्वामी हो गया। बुधादित्य योग कहीं भी बना लीजिए। ये छः आठ बारह में क्या होगा, छः आठ बारह में अगर स्वामी हो जाए तब क्या होगा? देखिए यहां पर इस कंडीशन में तो ये बहुत अच्छा फल देगा आपको पूर्ण रूप से, पैसे से लेके मान सम्मान और जो चारों चीज़ें हैं वो तो मिलेंगी ही मिलेंगी आपको, पीड़ित ना हो बशर्ते, नमाज में नीच का ना हो। मान लिया ये खराब जगह का स्वामी हो जाए, जैसे मैं एक और एग्जाम्पल लिखने जा रहा हूँ, चित्र बनाने जा रहा हूँ, उसको देख लीजिए ज़रा, तब क्या होगा।
आप लोग ने नोट कर लिया था ना, इसको चित्र को बना लिया था। अब एक डायग्राम और चित्र हम दोबारा बना रहे हैं, उसको देखते हैं क्या है उसमें। जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे आगे, कुंडली सीखते जाएंगे। मैं आपको योग बताने नहीं, कुंडली सिखाने आया हूँ यहाँ पर। उसके साथ योग तो सिखाऊंगा ही आपको। लाइनें अभी थोड़ी थोड़ी टेढ़ी बन रही हैं, आप लोग बना लीजिएगा, आप सभी लोग अच्छी बना लेंगे हमसे। अब देखिए, कॉम्बिनेशन बुध या सूर्य का है, मान लिया त्रिकोण में बैठ गया, या वो तो मैंने समझाया था आपको, छः आठ बारह में समझाना था आपको। ये योग छः आठ बारह में बनने लगा। बाकी इसमें मान लिया सब चीजें हैं, बुध सूर्य अस्त नहीं है, पीड़ित नहीं है, नीच के नहीं है, कंडीशनें फुलफिल हो गई हैं, कोई अस्त नहीं, पीड़ित नहीं, नीच का नहीं, बुधादित्य योग की कंडीशन पूरी हो गई। लेकिन ये बन कहाँ रहा है? मान लिया आठ में बन रहा है, छः में बन रहा है, बारह में बन रहा है। इसमें होगा क्या? इस आदमी के पास या इस जातक के पास वो चारों चीजें तो होंगी। वो जसवी वक्ता जो बताया था मैंने आपको, तर्कशास्त्री, प्रखर बुद्धि, कुशल लेखक, सब चीज होंगी, लेकिन रिकग्नाइजेशन नहीं मिलेगा इसको, पहचान नहीं होगी। होंगी चारों चीजें जो मैंने पहले बोली, जो बुधादित्य योग की होनी चाहिए। लेकिन आपके मोहल्ले में, ऑफिस में बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनके पास बुद्धि, तर्क शास्त्रीय सब चीज़ है, लेकिन कोई उनको पूछता नहीं है। तो यही योग छः आठ बारह में बन जाए तो इसकी अच्छी पहचान नहीं मिलेगी उसको। अगर जो पिछला एग्जाम्पल दिया था कि केंद्र और त्रिकोण का भी अगर बारह में चला जाएगा तो फिफ्टी परसेंट रह जाएगा वो। अगर छः आठ बारह में पहुंच गया, अभी जो पिछला एग्जाम्पल दिया था केंद्र और त्रिकोण का, जिसमें बुध के त्रिकोण का स्वामी था और सूर्य केंद्र का था, छः आठ बारह में पहुंच गए तो असर फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, मान्यता बहुत कम मिलेगी, पहचान में नहीं आएगी जल्दी, पैसा वगैरह थोड़ा बहुत रहेगा क्योंकि वो स्वामी वहाँ का है। इसमें क्या होगा, सब चीज़ें तो होंगी इसके पास इस बुधादित्य योग में। अब जब दशा और अंतर्दशा आएगी, इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा, जब दशा और अंतर्दशा आएगी तो बुध और सूर्य दोनों ही अच्छी जगह के स्वामी नहीं हैं। उस समय वो निगेटिव फल देना शुरू कर देंगे, बुद्धि वगैरह कम नहीं करेंगे, बाकी वो निगेटिव फल देना शुरू कर देंगे। अब जब बुध और सूर्य की दशा या अंतर्दशा आएगी, मान लिया कि बुध की महादशा शुरू हो गई, बुध इसमें केंद्रों का स्वामी है। ये मैंने पिछले वीडियो में बताया नहीं था, केंद्राधिपति दोष भी एक होता है, वो मैं अगले वीडियो में बता दूंगा। दो केंद्रों का स्वामी है ये, और सूर्य यहाँ पर छठे का स्वामी है, तो परिणाम इसके रिजल्ट बड़े अच्छे नहीं आएंगे जब दशा और अंतर्दशा आएगी तब। लेकिन वो चारों चीज़ें तब भी उसके पास रहेंगी, ओजस्वी वक्ता, तर्कशास्त्री, सब चीज़ रहेगी, चारों चीज़ें तो रहनी ही रहनी है, वो लाइफ टाइम रहेगी। अगर योग बन गया तो ये लाइफ टाइम रहेंगी। एक छोटा सा एक बुधादित्य योग के बारे में था। अगर इसके अलावा कुछ भी पूछना हो आपको, कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। बाकी मैं इसके बाद आपको और योगों के बारे में बताऊंगा। और मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था कि जो आपके ग्रह हैं आपको बीमारियां भी देते हैं, तो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से ग्रह कौन सी बीमारियां आपको देंगे और नहीं भी दे सकते हैं, उन वो कंडीशनें भी बताऊंगा। तो अगले वीडियो के लिए तैयार रहिए और मुझको विदा दीजिए। और इस वीडियो को लाइक करिए ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, अगला वीडियो तभी मिलेगा देखने को, वैसे आएगा नहीं आपके पास। तो मुझको विदा दीजिए, नमस्कार।